मेरा नाम आनंद कमलेश त्रिपाठी है, आप Bindaas Bhojpuriya देख रहे हैं। मेरे साथ मित्रों इस वक्त Vinit Vishal साहब हैं, जिन्होंने भोजपुरी फिल्मों में विलन की भूमिका कई फिल्मों में निभाई, लेकिन हाल ही में भोजपुरी की पहली वेब सीरीज PRAPANCH में यह बतौर खलनायक नजर आए। विनीत भैया कैसे हैं आप?
जी प्रणाम सभी को, मैं बहुत अच्छा हूँ।
आ, विनीत भाई, आपकी वेब सीरीज आई है जिसे भोजपुरी की पहली वेब सीरीज कहा जा रहा है, पवन सिंह स्टारर PRAPANCH। मुझे उसके बारे में थोड़ा सा बता दीजिए पहले।
आ, ये कहानी एक बिहार की पृष्ठभूमि से ली गई है। आ, शायद मैंने सुना है कि ये सच्ची घटनाओं पर आधारित है। थोड़ा सा फिल्मी तड़का वड़का लगा के बनाया गया इसको और बड़ी खूबसूरत वेब सीरीज़ बनाई गई है। शायद मुझे लगता है आपने भी देखा होगा, तो आप, मुझे लगता है आपको भी अच्छा लगा होगा। अच्छी बनी है।
विनीत भाई, आ, क्या अनुभव था पवन सिंह के साथ? आपने पहली बार काम किया?
हाँ, पहली बार मैंने अपने फिल्मी जीवन में पवन भाई के साथ काम किया और अच्छा लगा उनके साथ काम करके। मैं, मेरे कुछ जो सीन थे उनके साथ, फर्स्ट टाइम जब हम लोग आमने सामने थे तो परफॉर्मेंस की जब बारी आई तो मुझे, मेरे अंदर एक डर था क्योंकि सब सुपरस्टार हैं और मैं अभी इंडस्ट्री में नया हूँ, तो थोड़ी सी घबराहट हुई मुझे। लेकिन पवन भाई ने मुझे रिलैक्स किया कि विनीत जी आप बिल्कुल बेझिझक घबराए नहीं, क्योंकि गाली गलौज थे उस सीन में, तो क्योंकि घबराए नहीं बिल्कुल, आप कैरेक्टर को गाली दे रहे हैं और ख़ुद आप एक कैरेक्टर प्ले कर रहे हैं, तो इसमें सोचने की बात नहीं है। उन्होंने बिल्कुल मुझे नॉर्मल किया और बेधड़क होकर हम दोनों लोगों ने सीन को परफॉर्म किया, जो उस वेब सीरीज़ का सबसे की पॉइंट कह सकते हैं, वो सीन जो है वही मेन सीन है उस वेब सीरीज़ का, जिसे पूरी कहानी आगे बढ़ती है।
अच्छा, तो आपको जो है वो ऐसा सीन था जिसमें आपको पवन सिंह साहब को गालियाँ देनी थी और आपको हिचक महसूस हो रही थी,
हाँ जी, ऐसा ही था।
तो उसके बाद फिर आपने गालियाँ दी।
<laughs> फिर उन्होंने मुझे दिया, मैंने उनको दिया, फिर दोनों ने एक दूसरे को खूब दिया। <laughs>
अच्छा, तो ये जब गाली गलौज का जो है सिलसिला खत्म हुआ था तो गले मिले फिर दोनों भाई?
हाँ हाँ, वो तो हम लोग बैठ के साथ जैसे कट होता था, साथ बैठते थे, मॉनिटर पर शॉट देखते थे और मतलब सब अच्छे से सब मेल विचार सब कुछ अच्छा था।
अच्छा, अ, विनीत भाई, ये कहा जाता है एक आम छवि है, एक आम परसेप्शन है शायद कि पवन जी हैं जो पवन सिंह साहब हैं, गुस्सैल स्वभाव के हैं, बहुत रिजर्व नेचर के हैं, बातचीत कम करते हैं, शूट कट टू कट करते हैं। अ, ऐ-, ऐ-, ऐसी कोई जो इमेज है वो आपको नजर आई वहां पे?
नहीं, मैं, मैंने तो ये सब नहीं देखा। आ, मुझे ऐसा कुछ देखने को मिला नहीं वहाँ पे। जबकि अपने वो बाउंसर के साथ खड़े थे, मैं आया तो उन्होंने एक स्माइल दिया प्यारा सा, फिर मैं उनके पास गया, दोनों लोग हम लोग बात भी किए, साथ में तस्वीरें खिंचाए। लाइट वहाँ नहीं आ रही थी तो उन्होंने कहा कि आइए विनीत उधर चलते हैं। फिर वो लाइट में खुद ले जाके मुझे तस्वीर खिंचाए दोनों लोगों ने साथ में, जिसे मैंने सोशल साइट पे पोस्ट किया। तो हम कंफर्ट थे उनके साथ।
तो ये कहानी PRAPANCH की थी जो Vinit Vishal साहब बता रहे थे मुझे कि किस तरह से शूटिंग के दौरान तस्वीर निकालने के लिए खुद Pawan Singh साहब इन्हें उस जगह पर लेके गए जहां पर लाइट थोड़ी अच्छी थी। वैसे आपकी जो एंट्री हुई है भोजपुरी सिनेमा में, मुझे याद है पहला इंटरव्यू वो दबंग सरकार वाला खेसारी लाल यादव के साथ, उसके साथ आपने उनके बाद, अ, मुझे लगता है आपने फिल्में करना खेसारी लाल यादव के साथ बंद कर दिया, क्यों?
नहीं, बंद नहीं किया, मिली नहीं। <laughs> बंद नहीं किया, बंद कैसे कर दूंगा? <laughs> कौन नहीं चाहेगा कि स्टार के साथ काम करूं। और बीच में लेकिन सौभाग्य अच्छा रहा कि दिनेश भैया के साथ भी दो फिल्मों में साथ मौका मिला मेन विलन करने का, और पवन जी के साथ भी किया, चिंटू भाई के साथ किया, किया, कल्लू जी के साथ किया। तो ये है कि गिनती में सारे स्टार्स हमारे हैं कि सबके साथ मुझे काम करना नसीब हुआ, और बंद किसी के साथ नहीं होता। ये चलता रहे सिलसिला, मैं तो यही चाहूँगा कि गिनतियाँ बढ़ती रहें।
अच्छा, आपने अभी नाम लिया, कुछ लोगों के नाम लिए, दिनेश भाई का आपने नाम लिया, प्रदीप पांडे चिंटू का नाम लिया। चिंटू के साथ आप कौन सी फिल्म करके आए हैं?
हाँ, पहला किया था उनके साथ ससुरा बड़ा सतावेला, जो कि हाल ही में रिलीज़ हुई है। अभी मैं उनके साथ करके आया हूँ, अ, भारत भाग्य विधाता, जिसके डायरेक्टर हैं आपके अन-, अनंजय रघुराज जी। बड़ी कमाल की मूवी बनी है ये।
क्या, क्या किरदार है बेसिकली उसमें Vinit Vishal का?
मैं, मैं विलन ही हूँ, जहाँ भी जाऊँगा गुंडे ही करूँगा। <laughs> तो वही अत्याचार है, फिर हीरो अपना आता है, अत्याचार वो ख़त्म करता है।
अच्छा, तो मतलब चिंटू के सामने आप बेसिकली गुंडे ही कर रहे थे।
हाँ। <laughs> अत्याचारी लोग हैं हम लोग।
अत्याचार किया आपने, तो इस अत्याचार का उन्होंने विरोध किया, आपकी कुटाई पिटाई की?
<laughs> हाँ, हाँ, वो तो होना ही है।
अच्छा, तो पहले अत्याचार कीजिए, बाद में कुटाई और पिटाई हो, यही चलता रहता है।
<laughs> हाँ, फिर उसके बाद आके गले मिलते हैं। <laughs>
पहले मिलते हैं। अच्छा, अब विनीत जी, क्या आप चिंटू के बारे में आपने जिक्र किया है, चिंटू के साथ काम करने का कैसा अनुभव था?
फर्स्ट क्लास, बहुत कोऑपरेटिव नेचर, को आर्टिस्ट को बहुत सपोर्ट करते हैं वो, आ, बहुत एनर्जेटिक। फाइट में और डांस में तो चिंटू भाई के अंदर ऐसी एनर्जी भर जाती है कि पूछिए मत। जैसे चार केन पी लिया उन लोगों ने वो रेड बुल, ऐसी बहुत एंजॉय करते हैं फाइट और डांस को। और मतलब दिन भर शूटिंग करवाइए, थकता नहीं है बंदा वो कभी, मस्त।
कलाकारों के साथ व्यवहार जो है उनका कैसा है?
आ, बढ़िया टेक्नीशियन, कलाकार सबके साथ। खुद कभी असिस्टेंट डायरेक्टर लोग, जैसे टाइम लग जाता है आर्टिस्ट को बुलाने में सेट पे, तो वो खुद आवाज़ लगा देते हैं कि आइए आपका शॉट है। इस तरीके के हैं वो। खुद दौड़ भाग के, जैसे कि, आ, ल-, आ, सनलाइट जा रही है, अब शॉट लेना है, अब, आ, भीड़ है उस शॉट में, आ, क्राउड भी है, अब वो शॉट को करना है, पूरा करना है कि सनलाइट जाने से पहले, तो असिस्टेंट बेचारे परेशान हैं, उनकी परेशानी देख के वो खुद दौड़ के लोगों को प्लेसिंग कराने लगते हैं, तुम यहाँ खड़े रहो जल्दी जल्दी, ये सब करने लगते हैं, वो मदद कर देते हैं डायरेक्शन डिपार्टमेंट की भी।
अच्छा, एक फिल्म पूरी होती है तो किस्सों से भरी होती है, बहुत सारे किस्से होते हैं, शूटिंग के किस्से होते हैं, स्क्रिप्ट के किस्से होते हैं, डायरेक्शन के होते हैं, कैमरे के पीछे बहुत सारे किस्से हैं जो होते हैं और एक्टर्स कई बार उसे शेयर करते हैं। आप कोई ऐसा दिलचस्प, शानदार, मजेदार, यादगार किस्सा शेयर करना चाहते हैं विनीत भाई?
अभी ऐसा कुछ याद तो नहीं आ रहा है, बातों बातों में बहुत सारी चीज़ें बताई मैंने। हाँ, अब जैसे जैसे पूछेंगे वैसा बताता जाऊंगा।
ये सही बात है कि जैसे जैसे पूछूंगा वैसे वैसे आप बताएंगे।